Hello everyone, this is Jyoti from Daksha Academy Lardwa and in this class we will discuss about the very important topic of biology that is tissue, ठीक है चलिए सबसे पहले यहां से हम पढ़ते हैं किसके बारे में आपका tissue के बारे में यानि की उत्तक के बारे में इससे पहले वली क्लास में, बायो की क्लास में हमने सेल के बारे में पढ़ता है, कि जो कोशिका है वो क्या है, जीवन के सरंचनात्मक और कार्यात्मक की काई है, मतलब structural and functional unit of life Next, हम यहीं से आगे continue करते हैं किसको tissue को, देखी, tissue क्या है, simple सा समझते हैं, बिल्कुल कि पहले कोशिकाओं के बारे में पढ़ा, तो जो बहुत सारी कोशिकाओं आपस में मिलती हैं, तो वो किसका निर्मान करती है, tissue का, ठीक है, तो simple से definition है, कि a group of cells, मतलब कि कोशिकाओं का ऐसा सुमू, एक तो जिनकी उत्पत्ती, मतलब जिसका जिसे जो origin है, जिनका जो structure है, और function है, ठीक है, origin, उनकी उत्पत्ती, सरंचना और कारिया, सबका क्या हो, आपस में समान हो, उसको क्या बोला जाता है, tissue, इसको simple से example से समझे, अगर, जैसे अगर मैं बात करूँ, हमार जो kidney है, जो वरिक होता है, kidney, उसकी जो आपका functional unit है, कारियातम की काई है, वो आपके क्या होती है, nephron, ठीक है, nephrons होती है, तो जो बहुत सारी nephron cell आपस में मिलेंगी, ठीक है, जो बहुत सारी nephron cell आपस में मिलेंगी, तो वो किसका निर्मान करेंगी, आपका, nephron tissue का, ठीक है, किसका निर्मान करेंगी, नेफरोन टीशू का, अब डेफिनेशन समझ में आगी होगी, एक जैसे सेल मिलनी चाहिए, तभी वो टीशू बना पाएंगी, अगर मैं इसके अलावा बात करूं, कि आप नेफरोन सेल में ही, नेफरोन सेल है क्या, जो आपकी किड्नी की फ कोई भी टीशू नहीं बनेगा, तो हमें डेफिनेशन यहां से क्लियर हो जानी चाहिए, कि एक जैसे सेल होने चाहिए, जिनका ओरीजन एक होना चाहिए, कि अगर किड्नी की सेल है, तो दोनों सेल किड्नी के होने चाहिए थे, दोनों का फंक्शन समान होना चाहिए था, औ तो अलग-अलग cell को आप combined करके tissue नहीं बना पाऊगे, यहां से definition clear हो जाती है, next अगर मैं बात करते हो, कि यह जो tissue word है, tissue शब्द है, सबसे पहले इसे किस ने दिया, तो एक नाम याद रखेंगे, n-grew, क्या नाम याद रखेंगे, n-grew, कि यह जो tissue शब्द है, इसको दिया, क किसने coin किसने किया, इसको तो नाम याद रखेंगे, n-grew, ठीक है, next question आता है, जैसे हमने पढ़ा था कि कोशिका का अध्यान, या studio cell क्या था, cytology था, इसी तरीके से tissue का अध्यान, उप्तक का अध्यान, यह हमाना कहलाता है, histology, क्या कहलाता है, histology, हिंदी में इसको कहा देत है, OTIK, तो देखिए, यहां से न, दो कुशिन बनते हैं, एक तो क्या, कि यह जो histology word है, histology जो शब्द है, इसको किसने दिया, तो एक नाम याद रखेंगे, mayor, क्या नाम याद रखोगे, mayor, कि यह जो histology word है, OTIK, शब्द है, इसको दिया, तो किसने, mayor ने, लेकिन इसके ब mother of histology, यहनी कि OTIK के जर्नक, तो यह किसको कहा जाता है, एक नाम याद रख लेना, यहां से, Marcello Melfigy, ठीक है, Marcello Melfigy, इतना समझ में आ जाएगा, क्या पढ़ा भी तक यहां से, simple सा, बिल्कुल एक तो, आपका tissue है, क्या, एक definition यह भी याद रख सकते हो, चाहे, simple, आपक group of cell हो गया, मतलब कोशिकाओं का smooth, या फिर यह लिख सकते हो, blender of cell हो गया कि कोशिकाओं का गुच्छा, लेकिन ऐसी कोशिकाएं, जिनकी उत्पत्ती हो, और सरंचना, और कारिया, तीनों क्या हो, समान हो, तभी वो मिलके क्या बनाएगी, टीशू बनाएगा, अगर दो अल किस ने दिया, तो N-Grew ने, उसके बाद third याद रखोगे, बायो की जिस ब्रांच में टिशू का अधियन करते हो, histology, fourth याद रखोगे, word किस ने दिया, histology, mayor ने, fifth point याद रखोगे, कि father of histology कहा जाता है, मेरसेलो मेर्टी की, ठीक है, चलिए, यहां तक clear हो जाते हैं, next जो ह हम यहां से पढ़ते हैं, next जो हम पढ़ते हैं, कि टिशू को न, दो पार्ट में classify करके पढ़े, ठीक है, एक तो आपका plant tissue, मतलब की पादपुत्तक, ठीक है, पादपुत्तक, और दूसरा आ जाता है, हमारा animal tissue, मतलब की आपका जंतु उतक, ठीक है, चलिए, अभी हम क्या क करते हैं, इनी को ही classify करते हैं, हम बात कर रहे थे कि टिशू को दो पार्ट में divide करके पढ़ेंगे, एक आपका plant tissue, मतलब की पादपुत्तक, और दूसरा हमारा animal tissue, मतलब की जंतु उतक, ठीक है, चलिए, सबसे पहले देखिए, जो plant tissue है, इसको फर्दर दो पार्ट में classify करें प्लांट tissue को, एक हमारा meristematic tissue, मतलब की आपका विब जियोतक उतक, ठीक है, विब जियोतक उतक, मेरिस्टेमेटिक टिशू, दूसरा आपका आजाता है, permanent tissue, मतलब की स्थाई, उतक, ठीक है, साथ की साथ नाम याद करते चलेंगे, सबसे बहले अगर बात करू, मेरिस्टेमेटिक टिशू की, इसको फर्दर थ्री पार्ट में classify करके पढ़ोगे, एक आपका apical, इसके बाद आपका intercalorie, और एक हो जाता है, lateral, ठीक है, हिंदी में नाम लिख लेते हैं, एक तो शिर्ष्थ, इसके बाद आपका अंतरद्रिष्ट, इसके बाद आपका पार पार्श भी है, ठीक है, इस तरीके से, यह क्या हो जाते हैं, हमारा मेरिस्टेमेटिक टिशू के तीन पार्ट, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, permanent tissue की, इसको फर्दर, इसको हम जो है, दो पार्ट में classify करके पढ़ेंगे, एक तो आपका simple permanent tissue, इसके बाद की, सरल, स्थाई उ permanent tissue, मतलब की, जटिल स्थाई उतर, ठीक है, चलिए, नेक्स्ट अगर मैं यहां से बात करूं कि, जो simple permanent है, सरल स्थाई है, इसको फर्दर आप जो है, थ्री पार्ट में classify करोगे, ठीक है, कितने पार्ट में, तीन पार्ट में, सबसे पहले लिखिएगा, पैरंकाइमा, पैर पैरंकाइमा, नेक्स्ट अगर मैं बात करती हूं, complex permanent tissue की, तो इसको भी फर्दर हम जो है, दो पार्ट में डिवाइड करके पड़ेंगे, एक तो आपका जाईलम, इसको हिंदी में भी जाईलम ही बोलेंगे, जो पेड़ पोधों में पानी का परिवेहन करता है, direct question आता है, दूसरा आपका flowing, जो पेड़ पोधों में क्या करता है, खनी जिवे, आपका बोजन का परिवेहन करता है, ठीक है, उसके बाद, यहां तक समझ में आ जाएगा, यह किसकी classification है, तो यह हमारा plant tissue की classification, चलिए, next अगर हम इसकी हिंदी में बात करें, तो देखिए, सबसे पहले अगर बात करती हूँ, parent काईमा की, तो यह क्या होता है, हमारा मरीदोत्तक, ठीक है, मरीदोत्तक, next आ जाता है, skeleton काईमा, मतलब की दृड़ तक, और एक last colon काईमा, मतलब की स्थूल कॉणोत्तक, ठीक है, स्थूल कॉणोत्तक, चलिए, यह हो जाती है, किसकी classification हमारा plant tissue, अंतर रिष्ट है, यह किसका example है, यह किस tissue के अंडर आते हैं, तो आपको याद रखना है, meristematic tissue, यानि की plant tissue के अंदर, simple है, बिलकुल, यह पूरे table को learn कर लेंगे, next आते है, जो animal tissue है, इसको further हम जो है, चार पार्ट में, डिमाइड करके पड़ेंगे, सबसे पहले लिखेग या, epithelium animal tissue, मतलब कि उपकला उत्तक, ठीक है, उपकला उत्तक, next आता है, आपका connective tissue, जहां से सबसे ज़्यादा कोश्चन आते हैं, connective tissue, मतलब कि सन्योजी उत्तक, ठीक है, दो हो गया, तीसरा लिखिएगा, यहां से, आप muscular tissue, ठीक है, muscular tissue, मतलब कि मास्पेशिया उत्तक, third classification, मास्पेशिया उत्तक, और एक fourth नाम और याद रखेंगे, nervous tissue, मतलब कि तंत्री का उत्तक, ठीक है, तंत्री का उत्तक, अगर मैं थोड़ असे इसका और detail में लेकर चलूँ, तो आपको छोटा सा point और याद रखना है, जैसे epithelium tissue है, देखिए, इसमें किस-किस के बारे मैं पढ़ोगे, एक तो आपका जैसे squamous epithelium हो गया, ठीक है, squamous मतलब कि आपका सरली कृत उपकला उत्तक हो जाएगा, इसके बाद आपका cubodial उपकला उत्तक हो जाएगा, cubodial मतलब कि आपका घनाकार, ठीक है, घनाकार हो जाएगा, एक और नाम याद रख लिजिएगा, कॉलमर epithelium tissue मतलब कि स्थंबाकार उत्त, ठीक है, चलिए, रहसे एक complex certified भी होते है, जिसकी हमारी skin बनी होती है, वो detail में इसमें पढ़ेंगे, नेक्स थोड़ा सा याद रख लिजिएगा, connective tissue में आप लोग क्या क्या पढ़ने वाले हो देखिए, direct question आता है कि जो blood है, सरा जाएगा, connective tissue, blood हो गया, lymph हो गया, मतलब कि रसिकाए, ठीक है, lymph के बाद याद रख लीजिएगा, आपका bones हो गई, ठीक है, cartilage हो गया, जो भी bone के उपर soft सा material होता है, और इसमें याद रखेगा, edipos हो गया, जो आपका, क्या करेगा, fat वगेरा को store करेगा, areolar हो गया, इसके बाद आपका tendon हो जाता है, tendon से आपने याद रखना है, कि जो bone और muscle को आपस में जोड़ेगा, BTM से याद रख लीजिएगा, bone, tendon, muscle, एक आपका ligament हो जाता है, जो क्या करता है, हड़ी को हड़ी से जोड़ेगा, BLB से याद रख लीजिएगा, तो यह आपने सारा का सा किस में पढ़ना है, connective tissue में, ठीक है, उसके बाद, नेक्स अगर बात करते हैं, देखें, nervous tissue की, मतलब की तन तरीका उत्तक की, यहां से आप किस किस के बारे में पढ़ोगे, एक तो brain के बारे में, मतलब मस्तिश्क के बारे में, दूसरा जो भी spinal cord है, उसके बारे में, इन त detail में, देखें, तीन चीज़ों के बारे में पढ़ोगे, आप, एक तो आपका किस के बारे में दे लिख देते हैं, इसको, stratified, आपका muscular tissue, sorry, steartid लिख ले ना भी, इसको धारी-धार, खीक है, steartid muscular tissue, एक हो जाएगा, आपका smooth muscular tissue, यानि चिकनी मास पेशी है, और एक हो जाए हुमारा, cardiac muscular tissue, cardiac मतलब आपका किस से related होगा, हर्ट से, ठेक है, चलिए, इतना समझ में आ जाएगा, भई, this is all about your tissue, जहां से आपने जो भी पढ़ना है, इस diagram को बड़े अच्छे से याद कर लिजेगा, direct question आता है, फटवर्ट से इसको revise कर लेते हैं, सबसे पहले जो tissue है, उसको दो पार्ट में किया, plant tissue, इसके बाद आपका animal tissue, ठेक है, उसके बाद, plant tissue को दो पार्ट में, meristematic, then permanent, meristematic को आगे तीन, apical, intercalorie, lateral, इतना याद हो जाएगा, यहां से, इसके बाद, permanent tissue को आगे दो पार्ट में, simple permanent, मतलब, parenchyma, skeletonchyma, colonchyma, आगे complex permanent, xylem, और flowing, यह हो गया हमारा plant का, next animal tissue में, सबसे पहले किया, आपने epithelium, यानि उपकला, उप तक, जो भी skin की outer covering होती है, वो सारा, जैसे आपका squamous हो गया, cubodial हो गया, columnar हो गया, दूसरे नमबर पर याद करोगे, connective tissue, जिसमें यह कु blood हो गया, bone, cartilage, agaral lymph, adipose, areola, tendon, ligaments, direct question हमारा बनता है, next पढ़ोगे, nervous tissue मतलबा, brain और spinal cord के बारे में, muscular tissue में, आप पढ़ोगे, stated, smooth, or cardiac muscular tissue, ठीक है, this is all about the introduction, and that diagram of tissue, I hope, आपको class अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगे, तो like and share कर दीजिएगा, channel को like, share, subscribe कर दीजिएगा, thank you, thanks for the watch